प्रेंड्स मैं मम्ता मेरे चैनल पुर्फित मम्ता में आप सभी का स्वागत है तो प्रेंड्स होली नद्दीख है तो क्यों ना हम अपने महमानों का स्वागत इस रिफ्रेशिंग दिंग से करें जी हां हम बनाने जा रहे हैं पां शेक दो ग्लास शेक बनाने के लिए हम लेंगे, दो फ्रेश पान के पत्ते, ये देसी पान है और किसी भी पान की दुकान पर आपको इजली मिल जाएंगे और ये मैंने दो पते लिए हैं क्योंकि बड़े जाइच के हैं अगर आप चोटे पते लेते हैं तो चार पते भी यूज़कर सकते हैं और ये 4 टैभिल स्कोन शुगर wreck लें और यह दो टेबिल स्कून गुलुतन हो यह भी मार्चेट में इजलिए अबलेबल है यह वन टेबिल स्कून सोफ है यह मोटी सोफ लिये मैंने और इसको हमें बिल्कुल एक्दम करारा पुर्पुरा लेना है यह सील्यू ही ना हो परना प्रिसने में प्रॉबलम होगी और यह हाफ टी स्कून पिलाची पॉटर है और यह 500 ml बिल्क ले लिया है तो हमने बिल्कुल चिल्ड दिया है इसमें हमने आइस कुप का यूज नहीं किया है और यह दो स्कूप बैनिला एस्क्रीम ले लेंगे बट यह आइस्क्रीम बिल्कुल अक्ष्णल है आप इस चाहिए पर इसको डाले हैं बरना ना डाले अगया हम औ가 सब्स्क्रीम पांके सब्सक्रीम कर लेंगे इसमे मिन इंया पांके पती डाल दिया है झाल तरह भी आई यह पांके सब्सक्राइब परुट कृति कोके कर लिव स्कुम को नाज़े है प्ल victims पांके बट ylka क झ pollen डश्यार आप यह और तो बस अब हम इसको ग्राइड कर लिए और इसका इस पाइन पेस्ट बन गया है अब हम इसको एक बटन में डालेंगे पान की पेस्ट और दूट को हमने इस बरतन में डाल दिया है और यह एलाजी पॉडर भी हम इसमें एड कर देंगे और एक हैंड मिक्सर से इसको मिक्स कर लिए पान पीस्ट और बूट को शेप कर लिया है आप चाहें तो इससे मिक्सर जाल में भी शेप कर सकती है और अब हम इसको इन ग्लासों में डाल देंगे और यह वैनिला ऐस्क्रीम एक स्कूप इसमें डाल देंगे और एक स्कूप इसमें डाल देंगे प्रेंड्स यह बिल्कुल ऑप्शनल है आप चाहिए तो वनिला इस्क्रीम ना डाले और यह ड्रिंग पसाब बनाईए और बोली पर अपने मेमानों का स्वागत इसी डिंग से कीजिए आप इसे जरू ट्राइग करें प्रेंड्स यदि करें थैंक्स पॉर वाचिंग मैं वीडियो मिलते हैं कुछ और नई रेसीपी के साथ बाइबाए